हेलो एवरीवन, आज है सेवन्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vedanta के बारे में। देखिए, Vedanta का शेयर दो सौ अस्सी रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज Vedanta के शेयर में गिरावट नहीं है। इवन हिंदुस्तान जिंक में भी एक्चुअली में एक्चुअली देखा जाए तो तेजी है डेढ़ परसेंट, क्योंकि डिविडेंड की बहुत बड़ी अनाउंसमेंट हुई है यहाँ पर, जबकि बाजार गिरावट में है। अभी सेंसेक्स की हालत यह है कि तीन सौ नब्बे अंक की गिरावट सेंसेक्स में है और निफ्टी बैंक की अगर हम बात करें तो चार सौ दस अंक की गिरावट निफ्टी बैंक में भी है, लेकिन Vedanta में गिरावट नहीं है और इवन हिंदुस्तान जिंक में तो तेज़ी है। और मैंने पहले भी बताया था वीडियो बनाकर, जब डिविडेंड की अनाउंसमेंट हुई थी मैंने कहा कि देखो अब धीरे धीरे ये ऊपर की तरफ जाता नजर आएगा और जब डिविडेंड आएगा तब जाके जो आखिरी डेट होगी और जो डिविडेंड की, तब जाके यहाँ पर गिरावट आएगी, वो भी एडजस्टमेंट होगा उस डिविडेंड का। वीडियो में बातचीत करेंगे कि Vedanta में चल क्या रहा है, मौके हैं कि नहीं। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vedanta का शेयर दो सौ अस्सी का है। पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो जहां था वहीं पर देखो, ज़्यादा मूवमेंट नहीं किया इसने, एक महीने से एकदम शांत पड़ा है। और इवन प्राइस रेंज में कोई बहुत बड़ा नहीं है, दो सौ पचहत्तर का लो है और दो सौ अस्सी के आसपास का हाई है, तो कोई बहुत बड़ा प्राइस मूवमेंट भी यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। मुश्किल से पाँच रुपये छः रुपये का प्राइस रेंज है, वो भी पूरे एक महीने में। तो देखा जाए तो ये अटक रहा है, ये सपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहा है इस रेंज के आसपास, क्योंकि देखो दिक्कतें तो थी यहाँ पर, खास करके इनके डेट को लेकर, डेट में भी जो इनकी नई रीपेमेंट्स होनी है उसको लेकर तो दिक्कतें थी। लेकिन जैसे ही बड़ी बड़ी अपडेट्स आना शुरू हुई कि जैसे कि सबसे पहले थी कि भैया डिविडेंड, यहाँ पर आप देखो तो डिविडेंड के थ्रू बहुत सारा पैसा निकाला इन्होंने, Vedanta लिमिटेड में से भी और हिंदुस्तान जिंक में से भी, और इसके अलावा हिंदुस्तान जिंक के कुछ शेयर्स को गिरवी भी रखा और वहाँ से भी पैसा रेज किया। अगर बात करी जाए इस कंपनी की तो भैया इनकी डेट रीपेमेंट की डेडलाइंस वगैरह भी है यहाँ पर, जो इनको चुकानी वगैरह है। और यहाँ पर देखो हिंदुस्तान जिंक में से ना इन्होंने बहुत सारा पेमेंट लिया है। यहाँ पर दोबारा से भी एक बार डिविडेंड अनाउंस हुआ हिंदुस्तान जिंक में से, और Vedanta यहाँ पर प्रमोटर है, ठीक है। Sixty four point ninety two percent का स्टेक Vedanta के पास है, तो जाहिर सी बात है अगर, अगर हिंदुस्तान जिंक जो है वो डिविडेंड देगा तो फायदा किसका होगा, Vedanta का होगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Hindustan Zinc dividend to Vedanta पिछले एक साल में, पिछले फाइनेंशियल ईयर की अगर हम बात करें, फुल ईयर की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान जिंक में से ही डिविडेंड के फॉर्म में Vedanta ने बीस हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए निकाल लिए हैं। जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इक्कीस रुपए का डिविडेंड, अगर देखा जाए टोटल वैल्यू तो पाँच हज़ार सात सौ साठ करोड़। नवंबर में साढ़े पंद्रह रुपये का डिविडेंड वैल्यू चार हज़ार दो सौ पचास करोड़। जनवरी में तेरह करोड़ सॉरी तेरह रुपये का डिविडेंड वैल्यू तीन हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़। और मार्च में तो छब्बीस रुपये का, बहुत बड़ा था ये। तो कुल मिलाकर पिछले एक साल के अंदर फुल ईयर की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान जिंक में से Vedanta ने डिविडेंड के फॉर्म पर बीस हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए निकाल लिए हैं।
बहुत बड़ा अमाउंट होता है ये, बहुत बड़ा अमाउंट होता है ये। और अभी भी दोबारा एक और डिविडेंड की अनाउंसमेंट हुई है और वो भी मुझे लगता है कि शायद 20-25 रुपए का हो सकता है, तो और बड़ा पैसा हिंदुस्तान जिंक में से Vedanta जो है वो निकाल रहा है, ठीक है। अब आप बोलोगे कि यार Vedanta ऐसा कर क्यों रहा है, तो देखो पहली चीज़ तो है कि Vedanta लिमिटेड जो कंपनी है उसकी पेरेंट कंपनी Vedanta रिसोर्सेज, और जो कंपनी और जो कर्जा है वो Vedanta रिसोर्सेज के ऊपर कर्जा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो Vedanta रिसोर्सेज रीपेमेंट टाइमलाइन की अगर हम बात करें तो 2023 जु, जुलाई ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, मतलब इसी महीने की एक बड़ी रीपेमेंट्स इनको करनी है, तकरीबन 69.40 मिलियन डॉलर्स की। इसके बाद अगस्त में आती है एक और रीपेमेंट्स और ये उनको करना है 29.10 मिलियन डॉलर्स। इसके बाद सितंबर में है ये इसी साल 53.70 मिलियन डॉलर्स। तो ये भैया रीपेमेंट्स इनको करनी है कई सारी, और यही वजह है कि कंपनी जो है वो पैसा निकाल रही है यहाँ पर। यहाँ पर आप जो कहें तो ब्लूमबर्ग जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि हिंदुस्तान जिंक जो है वो अट्ठारह रुपये पर शेयर का डिविडेंड अनाउंस हो सकता है। In that case is happen the total outstanding share of the total payment would be 7,605 crore. यहाँ पर करंटली हिंदुस्तान जिंक की अगर हम बात करने जाए तो Hindustan Zinc has cash and cash equivalent worth 10,600। यहाँ पर आप देखो तो बोरोइंग अगर देखो तो 11,810 करोड़ के आसपास की है। देखो हिंदुस्तान जिंक ने अगर डिविडेंड अनाउंस करता है तो उससे Vedanta कितना पैसा कमाएगा, उससे Vedanta कमाएगा 4,935 करोड़ रुपए के आसपास। अगर 18 रुपए का ये अनाउंस करता है तो, अगर ज़्यादा करेगा तो और ज़्यादा पैसा कमाएगा। तो कम से कम Vedanta यहाँ पर 5 से 8 हज़ार करोड़ रुपए कमा सकता है यहाँ पर, और ये बड़ी बात है, काफ़ी बड़ी बात है ये। और देखते हैं कि क्या होगा, लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है कि शायद बड़ा डिविडेंड अनाउंस होगा और जो डिविडेंड्स जो पैसा निकलेगा उससे ये कुछ रीपेमेंट्स वगैरह है वो करेंगे ये कंपनी, और मुझे लगता है कि ऐसा होने ही वाला है, ठीक है। तो देखते हैं क्या होगा। Vedanta के बारे में अगर हम बात करने जाए तो मार्केट कैप इसका 1 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का है और इनका जो पी रेशियो है वो 9.84 का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री से कम ही है। आर ओ ई भी इनका ठीक ठाक है, हालांकि करंट एसेट इनकी करंट लाइबिलिटीज़ के मुकाबले कम है, ठीक है। और हाई डेट कर्जा ज़्यादा है, लेकिन देखते हैं कि जब ये इनकी कुछ रीपेमेंट्स प्रीपेमेंट्स वगैरह होनी अगर वो कर देते हैं तो कर्जा कम भी हो जाएगा। पिछले कुछ क्वार्टर्स में इन्होंने काफ़ी कर्जा अपना कम किया है। यहाँ पर कंपनी के डिविडेंड की बात करें तो Vedanta भी डिविडेंड में पीछे नहीं है। इस साल 3 बार इसने पे किया है, बारह रुपये पचास पैसे, बीस रुपये पचास पैसे, अट्ठारह रुपये पचास पैसे, तो भारी भरकम ये यहाँ पर भी पे कर चुका है। इसके अलावा अगर आप इनके नंबर्स भी देखोगे तो हालांकि ठीक ठाक है, कोई इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। 37,900 करोड़ के आसपास के इनके रेवेन्यू रहे, मतलब नेट सेल्स रहे। और प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो बहुत कम था, ये 1,880 करोड़ का था। और ये कम है क्योंकि कंपनी आठ हज़ार सॉरी छः हज़ार, पाँच हज़ार, चार हज़ार करोड़ का प्रॉफिट करती थी। अगर वो 2,000 करोड़ से भी कम का प्रॉफिट करे तो दिक्कत है, क्योंकि देखो अगर प्रॉफिट ज़्यादा नहीं करेगी तो ये जो इतना बड़ा डिविडेंड पे आउट कर रहे हैं वो कहाँ से जस्टिफाई होगा।
इनको भैया बड़ा मुनाफा कमाकर दिखाना पड़ेगा, तब जाके इतना बड़ा डिविडेंड यहाँ से निकाल पाएंगे और तब इसको जस्टिफाई कर पाएंगे। Vedanta के बारे में अगर देखा जाए तो इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर सबसे पहले चले तो प्रमोटर के पास 68.11% की होल्डिंग है और सब कुछ गिरवी है इनका, सब कुछ। हालांकि कुछ शेयर्स छुड़ाए इन्होंने, तो अभी जब जून क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगी तब देखना होगा कि कितने शेयर्स छुड़ाए हैं। यहाँ पर पब्लिक के पास 13.73% की होल्डिंग है, एफ आई के पास 7.88% की होल्डिंग है और डी आई के पास 10.28% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड यहाँ पर 0.45% है, इंश्योरेंस बड़ी क्वांटिटी में 9.75 परसेंटेज। ओवरऑल इतना ही कहूँगा कि है तो रखे रहो, ठीक है, रखे रहो। मुझे तक कि जो भी इनकी पेमेंट्स वगैरह होनी है, जो भी इनकी पेमेंट्स वगैरह होनी है वो हो जाएगी, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ, ठीक है। ऐसा मुझे लगता है कि ऐसा हो जाना चाहिए और हो सकता भी है। तो यही मैं कहूँगा आपसे कि जल्दबाजी मत करना बेचने को लेकर, और रख के भूलने वाला ये शेयर है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अगर यहाँ से करेक्शन आता भी है फ्रेश बाइंग की, जिनको चाहत मतलब जो लोग खरीदारी करना चाहते हैं, मैं कहूँगा कि अगर आपको ये 250 से लेकर 270 के बीच में मिलता है तो वहाँ पर ख़रीदारी के मौके बन सकते हैं, तो उस लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए। और देखो बाज़ार काफ़ी गिरा है अभी, मुझे लगता है कि कुछ टाइम के लिए खास करके Vedanta एक सपोर्ट में है, ये एक बहुत अच्छी बात है। लंबे समय से ही अटका है, अगर आप देखोगे तो फर्स्ट मार्च से के इसी रेंज के आसपास है, टूट नहीं रहा है, एक बड़ा लंबा पॉज लेकर बैठा है। उम्मीद करते हैं कि एक बड़े ब्रेकआउट में तब्दील होता नजर आए। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जहाँ पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक को ढूंढ सकते हैं, अच्छा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी ढूंढ सकते हैं। इसका इतना ही नहीं, अगर आप ये भी देखना चाहो कि भैया जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो तक आप चेकआउट कर सकते हैं। और इनके पोर्टफोलियो में कई सारे शेयर्स आपको ऐसे भी मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा, तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और हाल फिलहाल में Trade Brains पर मिड ईयर सेल चल रहा है, जहां पर आपको 70% तक का डिस्काउंट मिल रहा है। तो इस मौके का फ़ायदा उठाइए और सब्सक्राइब करिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.